नमस्कार। आज Mohini Ekadashi का पर्व है। इस पर्व पे संध्या काल में दिए जला के भगवान की पूजा की जाती है। क्योंकि हमारे पास दिए नहीं थे, इसलिए हमने आटे के दिए बनाए हैं। आप देख रहे होंगे कि हम आटे के दिए बना रहे हैं। ये हमने चावल के आटे का प्रयोग किया है और अब इस आटे के दिए में हमने बातियाँ भी रखी हुई है। तो हमने पांच दिए बनाए हैं जो अलग-अलग स्थानों पे हम रखेंगे। पहला स्थान ईशान दिशा होती है जो कि उत्तर और पूर्व के बीच में आती है। दूसरा रसोई घर, तीसरा घर के भीतर जहाँ पे हम पूजा करते हैं, मंदिर अथवा पूजा का स्थान। चौथा जहाँ पे द्वार से हम प्रवेश करते हैं अपने घर के अंदर। और पांचवा जहाँ पे हमने तुलसी माता का पौधा उगाया हो वहाँ पे। तो ये जो Mohini Ekadashi है, इस पर्व की महत्ता ये है कि इस दिन भगवान विष्णु ने मोहिनी रूप का अवतरण किया था, उन्होंने रूप धारण किया हुआ था। और जब उन्होंने रूप धारण किया था तो उनका जो रूप धारण करने का जो उनका प्रयोजन था वो इसलिए था कि राहु ने अमृत कलश ले लिया था, उसने अमृत पान किया था, उसके बाद उसने अमृत कलश भी चुरा लिया था और भगवान विष्णु ने मोहिनी रूप धारण करके उसको अपनी ओर आकर्षित कर उससे अमृत कलश छीन कर स्वर्गलोक में स्थापित कर दिया था। अभी आप देख रहे हैं हमने इन आटे के दियों में थोड़ा-थोड़ा घी डाला है और इसके बाद हम इन दियों को प्रज्वलित करेंगे। तो जब भगवान आ, विष्णु ने आ, राहु के से राहु से वो अमृत कलश छीन लिया था, उसके बाद जो भगवान विष्णु के उपासक थे उन्होंने भगवान के अवतरण के इस दिन को महिमा के रूप में मनाना आरंभ कर दिया और तब से इस दिन की अलग महिमा है। जो भी इस दिन व्रत रखता है, वो कोई भी हो, कोई भी नर कोई भी नारी हो, तो उनको सफलता प्राप्त होती है, उनको कोई कठिनाई नहीं आती है जीवन में। उनको भगवान Vishnu और माता लक्ष्मी की सदैव कृपा रहती है उनके ऊपर। इसलिए इस पर्व की महत्व कुछ अलग ही है और इस दिन जिसने भी व्रत रखा हो उस व्रत को सर्वोत्तम व्रत माना जाता है। तो अब आप देख रहे हैं हमने जो <clears throat> थाली में पांच दिए सजा के रखे हैं और अब हमने इनके साथ में कुछ पुष्प भी रखे हैं। जब हम दिए जलाते हैं अलग-अलग स्थानों पर तो वहाँ पे या तो अर्घ या हम चावल का प्रयोग करते हैं, परंतु इस व्रत या इस पर्व पे हम चावल के बदले पुष्प का प्रयोग करेंगे जहाँ जहाँ पे हम अपना ये दिया या दीपक रखेंगे। अब हम इन दीप की दीपों की जो बातियाँ हैं इनको प्रज्वलित कर रहे हैं और आप देख रहे हैं कि हमने तीन दीपक प्रज्वलित कर दिए हैं। अब हम इसके बाद चौथे दीपक को भी प्रज्वलित कर देंगे और जो पांचवा दीपक है उसको अभी प्रज्वलित नहीं करेंगे। ये माता तुलसी का जहाँ पे पौधा होगा वहाँ पे इसको रखेंगे और वहीं पे प्रज्वलित करेंगे। सो अब हमने पहला जो दीपक है वो हमने रख दिया है उस जगह पे जहाँ पे हम घर के भीतर पूजा करते हैं, जहाँ पे हमारा छोटा सा मंदिर है, वहाँ पे हमने ये एक पहला दीपक रख दिया है। इसके बाद हम जाएंगे अपनी रसोई घर में और यहाँ पे हमने दूसरा दीपक रखा हुआ है। ये देखिए हमने दूसरा दीपक रख दिया है यहाँ पे। और इसके बाद अब हम जाएंगे Ishaan दिशा।